बिमला के तीन बेटे हैं, तीनों के तीनों अच्छी नौकरियां करते हैं। उसके तीनों बेटों का नाम रमेश, राजीव और राहुल है। रमेश घर का बड़ा बेटा है, इसीलिए उसके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत हैं। जिम्मेदारियों के चक्कर में रमेश किसी लड़की से कभी ठीक से मिल ही नहीं पाया, इसीलिए वो अभी भी सिंगल है। दूसरी ओर राजीव और राहुल दो लड़कियों से प्यार करते हैं, पल्लवी और पायल, दोनों बहनें हैं। एक दिन पल्लवी पायल से कहती है, बहन हम कब तक कुंवारी रहेंगे, हमें शादी तो करनी होगी। हाँ वो तो है, लेकिन जब भी राहुल से इस बारे में बात करती हूँ वो टाल देता है, कहता है पहले बड़े भैया की शादी हो जाए उसके बाद हम शादी करेंगे। उधर बिमला रमेश की शादी के लिए लड़की ढूंढ रही थी। बहुत ढूंढने के बाद उसे एक सुंदर सुशील लड़की पसंद आई। उसका नाम रत्ना था। रत्ना गरीब घर की अकेली लड़की थी। बिमला ने रमेश से पूछा, बेटा तुझे ये लड़की पसंद है ना?
माँ, आपने जिसको पसंद किया उसे मैं ना पसंद करूं, ये कैसे हो सकता है? वैसे लड़की बहुत खूबसूरत है।
मुझे पता था तू यही बोलेगा, बचपन से अब तक मेरी हर बात सुनता आया है तू, मेरा अच्छा बेटा। ये बोलकर बिमला अपने बड़े बेटे को गले लगा लेती है। उधर पल्लवी और पायल राजीव और राहुल से कहती हैं, राजीव हमें भी उसी दिन शादी कर लेनी चाहिए जिस दिन तुम्हारे भैया की शादी होगी।
नहीं नहीं, ये कैसे हो सकता है?
हो सकता है, जरा सोचो हम शादी करके उसी दिन चले जाएंगे, शादी का खर्चा भी बच जाएगा।
हाँ, ये बात तो तुमने सही कहा। खर्चा भैया करेंगे और हम केवल मस्ती करेंगे। <laughs>
शादी का दिन आ गया। बड़े धूमधाम से रमेश की शादी रत्ना से हो गई और उसके बाद राजीव और राहुल पल्लवी और पायल को लेकर आए।
माँ, हम दोनों भाइयों ने भी शादी कर ली है।
क्या? लेकिन क्यों? मुझे एक बार बताया तक नहीं। हाँ नहीं बताया तो हमारी जिंदगी है, हम जो मर्जी वो कर सकते हैं। बिमला चुप हो गई। रमेश ने कहा,
माँ, कोई बात नहीं, आज खुशी का दिन है, तुम लोग अंदर जाओ।
हमें फूल से सजाया हुआ बिस्तर चाहिए। रत्ना दिल की बहुत अच्छी थी। उसने कहा, हाँ तो तुम लोग हमारे बिस्तर पर सो जाओ।
हाँ, मैं और रत्ना कहीं और सो जाएंगे।
अपने भाइयों के लिए रमेश हमेशा सेक्रीफाइस करता आया है। आज भी उसने अपना सजाया हुआ कमरा छोड़ दिया और बाहर सो गया। बिमला ने रत्ना से कहा, बहू मुझे पता था कि तुम बहुत अच्छी हो, लेकिन इतनी अच्छी हो ये नहीं पता था। आज मुझे समझ में आ गया कि तुम्हें बहू बनाकर मैंने कुछ गलत नहीं किया। अगले ही दिन से पल्लवी और पायल के नखरे शुरू हो गए। रत्ना सुबह सुबह उठकर घर के कामकाज में बिमला का हाथ बटाने लगी और दोनों बहनें सुबह के दस बजे नींद से उठी। हाँ, कल रात बहुत अच्छी नींद आई है। हाँ दीदी, अब गर्मा गर्म एक कप चाय मिल जाए तो मजा ही आ जाएगा। दोनों ने रत्ना से चाय बनाने के लिए कहा और बिमला ने ये सुन लिया। एक तो तुम लोग दस बजे नींद से उठ रही हो और फिर बड़ी बहू को चाय बनाने के लिए कह रही हो, तुम दोनों को शर्म नहीं आती? पल्लवी और पायल दोनों मिलकर अपनी सास से झगड़ा करने लगी, लेकिन रत्ना ने सभी को शांत किया।
शांत हो जाइए आप लोग, तुम दोनों मेरी देवरानियाँ हो, मेरी बहन की तरह हो। आओ, हम सभी मिलकर खाना बनाते हैं। रसोई में तीनों मिलकर खाना बनाने गए, लेकिन पल्लवी और पायल को कुछ नहीं आता था। पल्लवी आटा गूंदने के लिए आटा निकालने गई, लेकिन उसने आटे का डिब्बा ही गिरा दिया। पायल ने एक बोतल तेल गिरा दिया, लेकिन रत्ना ने किसी से कुछ नहीं कहा। कोई बात नहीं धीरे धीरे तुम लोग सब कुछ सीख जाओगी। ऐसे ही कुछ दिन तक चलता रहा। रसोई में हंगामा होता रहा और रोज कुछ न कुछ बर्बाद होता रहा। एक दिन गुस्से में बिमला ने दोनों बहनों से कहा, कुछ आता वाता तो है नहीं, बस शादी कर ली, अब तुम्हें खाना बनाकर खिलाएगा कौन? बड़ी बहू को क्या नौकरानी समझ कर रखा है? ये सुनकर दोनों बहनें गुस्सा हो गई। आपकी हिम्मत कैसे हुई हम दोनों से ऐसे बात करने की हुँ? हम दोनों नए नए ससुराल में आए हैं और आप हमसे बदसलूकी कर रही हैं। आने दीजिए राजीव को। शाम को राजीव और राहुल घर लौटे और दोनों बहुओं ने बिमला और रत्ना की बुराइयाँ करनी शुरू कर दी। राजीव और राहुल तो जोरू के गुलाम बन गए थे। अपनी बीवियों की बात सुनकर राजीव और राहुल बिमला से झगड़ा करने लग गए।
माँ, आपने उन दो बहुओं के साथ ऐसे क्यों बात किया?
ये आपने सही नहीं किया माँ।
तो फिर क्या करूँ बेटा? तुम दोनों की बीवियाँ बदमाश जो हैं। क्या हमें बदमाश कहा? हम आप लोगों के साथ नहीं रहेंगे, हमें अलग होना है। हाँ राहुल, हमें अलग रहना है। इस घर का बंटवारा करो। रमेश और रत्ना ने उन चारों को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो चारों तब कुछ समझने के मूड में नहीं थे। घर का बंटवारा किया गया और ज़्यादातर हिस्सा उन चारों ने ले लिया। रमेश, रत्ना और बिमला के हिस्से में सिर्फ़ एक ही कमरा मिला। उसी एक कमरे के अंदर तीनों रहने लगे और उसी कमरे के अंदर खाना बनाने लगे। बिमला रोते हुए कहने लगी, पता नहीं मेरे परिवार को किसकी नज़र लग गई। उन दोनों बहुओं ने इस घर में आते ही बवाल खड़ा कर दिया। <laughs> माँ जी, वो दोनों छोटे हैं, अभी सही और गलत का ज्ञान नहीं है। बहू, तू मेरी अच्छी बहू है। मैंने पिछले जन्म में ज़रूर कोई अच्छा काम किया था जो मुझे तू मिली।
हाँ रत्ना, तुम्हें बीवी के तौर पे पाकर मेरा जीवन धन्य हो गया।
और ऐसे ही चलने लगा। नया नया ससुराल जैसे रणभूमि बन गया। पल्लवी और पायल बात बात पर रत्ना से लड़ने लगी। रत्ना बेचारी चुपचाप सब कुछ सहने लगी। बड़ी बहू, तुम उन दोनों चुड़ैलों को कुछ कहती क्यों नहीं? झगड़ा करने से कुछ भी ठीक नहीं होता है माँ। पता नहीं कब कुछ ठीक होगा, कब मेरे दोनों बेटे समझेंगे कि उन्होंने कितनी बड़ी गलती कर दी है उन दोनों बहनों से शादी करके। समय सब कुछ ठीक कर देता है माँ, बस इंतज़ार कीजिए। बिमला इंतज़ार ही तो कर रही थी। उधर पल्लवी और पायल को खाना बनाना नहीं आता था, इसलिए वो हमेशा बाहर के होटलों से खाना ऑर्डर करते थे। हर रोज बाहर का खा खा कर राजीव और राहुल की तबीयत बिगड़ने लगी। उन दोनों का पेट खराब हो गया, पेट में दर्द होने लगा। उन्होंने डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने कहा,
देखिए, बाहर का खाना बिल्कुल बंद करना होगा। अब केवल घर का खाना खाइए, तब जाकर पेट ठीक होगा।
राजीव और राहुल ने घर लौटकर अपनी बीवियों से खाना बनाने के लिए कहा।
लेकिन हमें तो आता ही नहीं।
अरे तो सीख लो, सीखना तो पड़ेगा ही।
बहुत मशक्कत के बाद दोनों बहनें ज़िंदगी में पहली बार रसोई में गई, लेकिन चूल्हा जला ही नहीं पाई। उन दोनों ने चूल्हे पर केरोसिन तेल डाल दिया और तुरंत तेज की आग लग गई और आग पूरे घर में फैलने लगी। दोनों बहनें डर के मारे भागकर बाहर चली आईं और अंदर राजीव और राहुल फंस गए।
बचाओ पल्लवी, हमें बचाओ, हम मर जाएँगे, हमें बचाओ पायल।
अरे हम कैसे जाएँ आग के अंदर, हम खुद ही न मर जाएँगे।
अरे तुम दोनों ने तो हमसे एक साथ जीने मरने का वादा किया था।
भाड़ में गया वादा, हमें हमारी जान बहुत प्यारी है। पल्लवी और पायल ने कोई मदद नहीं की, लेकिन तभी रमेश और रत्ना दौड़ते हुए आग के अंदर घुस गए और राजीव और राहुल को मौत के मुँह से वापस ले आए।
तू ठीक तो है ना भाई?
हाँ भैया हम ठीक है, आज हमें समझ आ गया है कि आप लोग ही अपने हैं। जिनसे हमने प्यार की वो दोनों हमें मरने के लिए छोड़ दिए, लेकिन आपने और भाभी ने हमें बचाया।
चलो शुक्र है, देर से ही सही, लेकिन तुम दोनों को ये पता तो चला। राजीव और राहुल ने पल्लवी और पायल को डिवोर्स दे दिया। बिमला ने अच्छी लड़कियों से दोनों की शादी करवाई और बिमला का परिवार फिर से पहले जैसा हो गया, एक साथ और अटूट। और फिर सभी खुशी खुशी ज़िंदगी बिताने लगे। मधु रसोई में खाना बना रही थी। इतने में उसकी सास रेणुका वहाँ आई। बहू, जरा जगह देना, मुझे कुछ लेना है। रेणुका मधु के सामने से गई और मधु के नाखून उसके हाथ पर लग गए। आह बहू, कितने बड़े बड़े नाखून हैं तुम्हारे, इंसान हो या जानवर, काटती क्यों नहीं हो? मैं रोज नाखून काटती हूँ माँ जी, लेकिन पता नहीं इतनी जल्दी कैसे बढ़ जाते हैं। झूठ बोलने में भी माहिर हो गई हो, भला किसके नाखून हर रोज बढ़ते हैं? हम्म? रेणुका ने मधु पर यकीन नहीं किया। मधु की इस घर में नई नई शादी हुई है, वो गरीब घर से है, इसीलिए मधु ससुराल में आकर हमेशा चुपचाप ही रहती है। उसकी जेठानी कावेरी शहर के सबसे अमीर लोगों में से एक की बेटी है, इसलिए उसका घमंड भी बहुत ज्यादा है। वो हमेशा सज धज कर रहती है, नाखून में नेल पॉलिश लगा कर रखती है। अरे माँ, लगता है देवरानी जी मुझे टक्कर देना चाहती है, मेरे नाखून इतने सुंदर लगते हैं ना, लगता है देवरानी जी को जलन हो रही है। नहीं नहीं, मुझे जलन क्यों होगी आपसे, मेरी औकात ही क्या है। हाँ ये बात हमेशा याद रखना, तू गरीब है, तेरी कोई औकात ही नहीं है। ससुराल आते ही मधु को अपने नाखूनों की वजह से कितना कुछ सुनना पड़ गया। बचपन से ही मधु के नाखून बड़े हैं, वो हर रोज नाखून काटती है, लेकिन हर रोज उसके नाखून बड़े हो जाते हैं। मधु बेचारी इसमें क्या करती। अगले दिन घर में एक छोटी सी पार्टी थी। रेणुका के रिश्तेदार उसकी नई बहू को देखने आने वाले थे। रेणुका ने मधु को बताया, छोटी बहू अच्छे अच्छे जेवर पहनना। उसके बाप ने जेवर दिए होंगे तब न पहनेगी। <laughs> मधु चुपचाप पार्टी के लिए तैयार होने लगी। नेल पॉलिश लगाने के समय उसने देखा कि नेल पॉलिश खत्म हो गई है। वो अपनी जेठानी के पास गई और बोली, दीदी, मुझे जरा नेल पॉलिश लगवा देंगी? <laughs> तेरे नाखूनों में नेल पॉलिश लगाने के लिए मुझे नेल पॉलिश की फैक्ट्री खोलनी होगी। जब भाग यहाँ से। कावेरी ने मधु को भगा दिया। पार्टी में सब लोग कावेरी की ही तारीफ़ करने लगे। मधु का पति अमित भी अपनी भाभी की तारीफ़ करने लगा।
वाह भाभी, क्या लग रही हो आप? इस पार्टी की जान हो आप, जान।
अपनी बीवी के सामने मेरी तारीफ़ मत करो देवर जी, बीवी गुस्सा हो जाएगी।
हम्म, किसको फ़र्क पड़ता है? वैसे भी मैं उससे प्यार नहीं करता।
पार्टी के बाद मधु और अमित एक ही बिस्तर पर सो गए, लेकिन रात को मधु के नाखून बहुत तेज़ी से बढ़ने लगे और देर रात तक वो बढ़कर एक फुट के हो गए और वो नाखून अमित के पेट पर जाकर लगा।
अरे यार, ये नाखून है या चाकू? पता नहीं माँ ने किस लड़की से शादी करवा दी। जंगली जानवर कहीं की। जाओ, बाथरूम में जाकर सो जाओ। मैं तुम्हारे साथ एक बिस्तर पर नहीं सो सकता।
मधु सोचती थी कि शादी के बाद उसकी ज़िंदगी खुशियों से भरने वाली है, लेकिन उसके साथ ये सब क्या हो रहा था? नाखूनों की वजह से उसे आज बाथरूम में सोना पड़ा। वो रोते हुए बाथरूम में ही सो गई। अगले दिन गुस्से में उसने अपने सारे नाखून जड़ से उखाड़ दिए। अब देखती हूँ मैं कि मेरे नाखून कैसे बढ़ते हैं। लेकिन रात को फिर से उसकी उंगलियों में नाखून आ गए। मधु परेशान हो गई। दिन रात उसकी सास जेठानी और पति उसे खरी खोटी सुनाने लगे। उसने अपनी सास से पूछ ही लिया, अगर आप लोगों को मुझसे इतनी प्रॉब्लम है तो मुझे इस घर की बहू बनाकर क्यों लाई? ये सुनकर उसकी जेठानी कहने लगी, क्योंकि मुझे एक नौकरानी चाहिए थी और एक गरीब बहू से अच्छी नौकरानी कौन हो सकती है? बस तुम्हारे नाखून गंदे हैं। इन नाखूनों की वजह से ही हमें तुमसे डर लगता है। पता नहीं कब इंसान से जानवर बन जाओगी। ऐसे ही कुछ दिन चलता रहा और फिर एक दिन घर में रेणुका की सहेली आई। मधु खाना बनाकर लाई और खाना देते हुए उसके शरीर पर मधु के नाखून लग गए और खून निकलने लगा। रेणुका, ये कैसी बहू है तुम्हारी? कुत्तों से भी बदतर है। सॉरी माँ जी, मैंने जानबूझकर नहीं किया। जानबूझकर नहीं किया। पहले ही दिन से अपने नाखूनों से नुकसान पहुँचा रही तू। मुझे अगर पहले पता होता कि तू ऐसी है तो तुझे कभी इस घर में नहीं लाती। भाग जा यहाँ से, निकल जा। सभी ने मिलकर मधु को घर से निकाल दिया। मधु रोते हुए जंगल में चली गई। सभी मुझे जंगली जानवर बोलते हैं। मैं जंगल में ही चली जाऊँगी और वहाँ कोई जंगली जानवर मुझे खा लेगा। मैं बस यही चाहती हूँ। <laughs> मधु के नाखून बहुत लंबे हो गए। इतने में उसने किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी।
बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ!
कोई मुसीबत में है शायद, मुझे उसकी मदद करनी चाहिए। मधु उस हिरण के पास गई। एक शेर उस हिरण को मारने ही वाला था कि तभी मधु ने अपने नाखूनों से उस शेर को चोट पहुंचाई और वो शेर डर के मारे भाग गया।
तुमने मेरी जान बचाई, मैं हमेशा तुम्हारा आभारी रहूँगा।
आज पहली बार मेरे नाखून किसी के काम आए हैं, मैं बहुत खुश हूँ।
लेकिन तुम इस जंगल में क्या कर रही हो? ये जंगल इंसानों के लिए तो नहीं है।
मेरे इन बड़े बड़े नाखूनों की वजह से सभी मुझे जंगली जानवर कहते हैं, इसीलिए तो मैं यहाँ चली आई हूँ।
मधु ने उस हिरण को सब कुछ बताया। सब कुछ सुनकर उस हिरण को मधु पर दया आई।
तुम्हारी ज़िंदगी मुश्किलों से भरी हुई है, लेकिन तुम चिंता मत करो, तुमने मेरी जान बचाई है, मैं भी तुम्हारी मदद करूँगा।
ये बोलकर हिरण जंगल की देवी को बुलाने लगा। कुछ ही देर में जंगल की देवी वहाँ प्रकट हुई। बोलो हिरण, तुम्हें क्या चाहिए? हिरण ने मधु के बारे में सब कुछ देवी को बताया।
हे जंगल की देवी, मैं अपने लिए कुछ नहीं चाहता हूँ, मैं बस चाहता हूँ कि मधु की कमज़ोरी उसकी ताकत बने।
ठीक है वत्स, मधु, तुमने आज इस जंगल को अपनाया है और हिरण की मदद की है, इसीलिए मैं तुम्हारे नाखूनों को जादुई नाखून बना देती हूँ। अपने नाखून हवा में घुमाकर तुम जो कुछ भी चाहोगी वही होगा। तथास्तु। देवी अदृश्य हो गई। मधु को जैसे यकीन ही नहीं हो रहा था। क्या सच में ऐसा हो सकता है? मुझे अभी बहुत सारा खाना चाहिए। तुरंत मधु के सामने बहुत सारा खाना आ गया। मधु की खुशियों का ठिकाना नहीं रहा। उसने और हिरण ने मिलकर खाना खाया। फिर मधु ने कहा, दोस्त, मेरा कुछ काम अधूरा रह गया है। मैं जा रही हूँ वो काम पूरा करने। मैं फिर से लौट के आऊँगी। मधु ससुराल लौट गई। उसे देखकर उसकी सास रेणुका गुस्सा हो गई। अरे, तू फिर आई है? आज तो तुझे मैं। रेणुका एक डंडा लेकर मधु को मारने के लिए आगे बढ़ने लगी। तभी मधु ने अपने नाखून हवा में घुमाकर कहा, मेरी सास को एक छोटी बच्ची बना दो। रेणुका तुरंत एक दो साल की बच्ची बन गई और वो मुँह के बल गिरी, फिर रोने लगी। <laughs> मेरे नाखून जादुई बन गए हैं, कोई लेगा मुझसे पंगा? मधु की जेठानी मधु का पति सभी मधु से डरने लगे। शादी के बाद से मुझसे बहुत काम करवाया है तुम लोगों ने, बहुत अत्याचार किया है, आज मैं बदला लूँगी, जाओ मेरे लिए काम करो। उसकी जेठानी ने ज़िंदगी में कभी कोई काम नहीं किया था। वो खाना बनाने लगी और मधु का पति मधु के पैर दबाने लगा। मधु अपने नाखूनों से जादुई करतब करने लगी। रात को कावेरी ने अमित से कहा, हमें कुछ करना होगा, उसकी सारी शक्ति उसके नाखूनों में है, हम उसके नाखून काट देंगे। रात को जब मधु सो रही थी तब दोनों कैंची से उसके नाखून काट देते हैं। मधु की नींद टूट गई। <laughs> अब देखती हूँ तू जादू कैसे करती है।
<laughs> तेरे सारे नाखून गायब हो गए। <laughs>
मधु ने हंसकर कहा, <laughs> तुम दोनों शायद भूल गए हो कि मेरे नाखून कितनी तेज़ी से बढ़ते हैं। ये कहते हुए मधु के नाखून बढ़ गए और उन नाखूनों की मदद से उसने उन दोनों को भी बच्चा बना दिया और फिर तीनों बच्चों को लेकर जंगल लौट आई। जंगल के सभी जानवर तीनों के साथ खेलने लगे। मधु जंगल में ही घर बनाकर बस गई और अपने जादुई नाखूनों की मदद से एक खुशहाल ज़िंदगी जीने लगी।